टीवी पर आगामी 16 अक्टूबर से प्रसारित होने वाले डांस रियालिटी शो इंडियास बेस्ट डांसर के प्रतिभागी आजिन दौर पहुँचे जहाँ नोंने शो की फॉर्मैट की जानकारी देने के साथ ही अपने डांस की मूव्स भी दिखाए दरसल टीवी पर जल्द ही इंडियास बेस्ट डांसर का सीजन टू 16 अक्टूबर से प्रसारित होगा वहीं शो के लिए देश भर के अलग-अलग शेहरों में ओडिशन का दौर लगातार जारी है इस शो की प्रतिभागी के रूप में तीन कलाकार इन दौर पहुँचे भाग लेते थे लेकिन अब जब वहां खुद इस शो में बतौर प्रतिभागी शामिल हुई तब उन्हें ये देख कर काफी खुशी है कि मध्य प्रदेश के अलग-अलग शेहरों से कई सारे प्रतिभागी इस शो में भाग लेने के लिए पहुचे है जिसमें दौर भुपाल सतना सहित अन्य शेहरों के प्रतिभागी है इस बार last season से बहुत ज़्यादा level उपर है, बहुत ज़्यादा टालेंट आया है, बहुत ज़्यादा competition है, तो अब इसलिए competition ज़्यादा होने के वज़े से show भी बहुत अच्छा दिख रहा है, shoot होने के बाद, तो हम लोग बहुत excited हैं, अभी भी auditions बच्चे होएं, अभी भी बहुत ऐसे pressure हैं हम लोग को की इतने सारे contestants हैं कैसे select होंगे, क्या और किता मैनत करना है, किस direction में मैनत करना है, तो pressure बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा excited है, क्योंकि last season इतना ज़्यादा successful रहा है, तो इस season और ज़्यादा talent है, तो मेरे गाल से और ज़्यादा successful वहीं असम और महराश्र के प्रतिभाग्यों ने भी इस शो से जड़े अपने अनुभव और शो में अपने भविश्य को लेकर मीडिया से चर्चा की गोहाटी एक चोड़ा सा शहर है असाम में और वहाँ के लोग जो है, वो बहुत ही ज़्यादा मेहनती है और बहुत ज़्यादा ओपन मैंड़े है, कुछ भी चीज को लेके उन लोग को इगो नहीं है, इसलिए वो लोग का जो mindset है, किसी भी art form को लेके, be it dance, painting, singing, तो उन ल लोग में वो हमेशा अवल आते हैं, वो लोग का दिमाग बंदा हुआ नहीं एक box के अंदर नहीं है, इसलिए जो लोग भी reality shows करने आते हैं, गोहाटी से लोग बच्चे जो भी आते हैं, वो लोग काफी आगे तक जाते हैं, और अभी recently एक show आता, जिसमें एक बच्ची गो करता हूं, तो I feel very proud belonging to a city like that, और I'll try my level best to represent my city, में represent करूंगा अपनी city को, और I'll make my people proud, एक पाटी के लिए गया था, तो पाटी में वो सॉंग बजाता, और वो मतलब पाटी के लिए गया था, और वो एक सॉंग बजाता, लेला, जो मेरे माइड में फित हो गया, और वो गाना तबी पूराना और नया, वो दोनों को मिक्स करके बनाया हुआ था, ऐसे कई जगे से बहुत सारे सॉंग सुनके हमारे दिमाग में ऐसे सब आइडिया आते हैं, फिर उसको recreate करते हैं, उस पे काम करते हैं, एंदेन हम लोग खुद का रूटीन बना के उस पे प्रेजेंट कर इंडियास बेस डांसर सीजन का दर्शकों को भी बेसबरी से इंतजार है